हाउरु फीक्स सैमसंग गलक्सी एसिक्स एरफोन नोट वर्किंग प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों सब्सक्राइब सभी का तिकराच यूटुब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है एरफोन के इस प्रॉब्लम को जो है स आपको सोल्उुशिन करना है वह सब दोस्तों आपको इस वीडियो पर मैं आपको बताने वाला वह तो दोस्तों अंतक लेकर जो भी solution है उसको follow करे तो यहाँ पर दोस्तो आपका जो problem है वो लगबग solve हो जाएगा ठीक है तो वीडियो के सारां तक बने रही है अपने problem को solve करने के लिए और दोस्तो अगर आपने अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe करते हुए bell icon को click करे अगर आप online पेसा कमा ना चात करते हैं तो वीडियो description पर link आपको मिल जाएगा किसी भी problem के regarding पर आप हमें Twitter पर follow करके message कर सकते हैं तो चलिए दोस्तो वीडियो शुरू करते हैं तो यहाँ पर दोस्तों के रिलेटेड अगर problem होते हैं तो आपकी जो एरफोन का जेक है ठीक है जहाँ पर एरफोन प्लग कर तो आपको दोस्तों यहाँ पर चेक करना है कि आप जो भी एरफोन यूज़ करें वह आपके मोबाइल के लिए सपोर्टेट है या नहीं है ठीक है सेमसंग का एरफोन जो है आपको यूज़ करके देखना है और निव पीस आपको ट्राइगर कर जाएगा ठीक है अगर नही कर रहें तो एक एरबाड लेके अपना जो प्लक ही एरफोन का जो एक एरफोन प्लक करने का हॉल डेते तो एरबाड के मज़े से उसको साफ करने की कोशिश करें ठीक है क्योंकि दोस्तों कई वर क्या हो जाते कॉपर वाइर वगरा अगर चाले जाते उस प्लक के अंदर पे या फिर कोई डस्ट वगरा जो है श्टाक हो जाते अंदर पर ठीक है जहां पर आप एरफून प्लग करते मोबाइल पर तो उसके वज़े से दोस्तों प्रॉब्लम होते तो थोरा साथ उसको साफ करने के कोशिश करें एंडेंट दुबारा से चेक करके ट्राइ कीजिए ठीक ह तो इससे क्वर काम बन जाते और आपको प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते तो यह पर करके देख सकते हैं सारे साथ झाप आपका जो एएरफून का जेक है उसको кажपके और फास्ट से अपना जो एरफोन है उसको प्लग इन कीजिए और प्लग आउट कर दीजिए यानि कि इंसेट करना है और यहाँ पे बाहर निकाल देना है ठीक है तो इतना करके देख सकते हैं दोस्तों आप यह सब दोस्तों एक कुछ भी प्रॉब्लम रहा तो फिक्ष्ट हो जाएगा ठीक है और यहाँ पर दोस्तों आपको कुछ साउंट सेटिंग भी जो ही मिल जाएगा साउंड वाइबरेशन के अंदर पर जाके अगर आप चेक करते साउंड को एरफोन का यहाँ पर मिल जाएगा तो आप वह सब इन के बाद एरफोन को यूज़ करके देखें अगर कुछ भी प्रॉब्लम रहा तो डेफिनेटली प्रॉब्लम जो फिक्स हो जाएगा और आपका जो यहाँ पर मोबाइल हो किसी भी ब्लूटूट डिवाइस के साथ कनेक्टेट नहीं होना चाहिए अगर ऐसी बात है तो आप सारे सॉलुइशन आप ट्राइब कर रहें ठीक है फिर भी नहीं हो रहा है प्रॉब्लम सॉल्ट तो यहाँ पर दोस्तों आपका जो एरफोन जाके वह खराब हो चुका होगा ठीक है तो हाड़वेर के रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकते है तो आप किसी भी टेक्निशन के पा तो इस तरीके से दोस्तों आप फिक्स कर सकते हैं अपने एरफोन प्रॉब्लम्स को उमीद करते हैं आपको यह वीडियो पसंने होगा टेंक्स वो राचिंग